आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहाने की और अपने दोस्त रमेश के साथ बाते करते करते मैंने जब दीवार घड़ी में वक्त देखा तो मैं चौकते हुए एकदम से उठकर खड़ा हो गया क्योंकि घड़ी में रात के नौ बज रहे थें बातों ही बातों में इतना वक्त कब निकल गया पता ही नहीं चला तभी रमेश बोला घड़ी मत देख आज अब कहीं जाने की जरुत नहीं है कल सुबा चले जाना इस पर मैंने रमेश को बोला नहीं यार नहीं रोख सकता तु तो जानता है मेरे बोस को एक दिन अगर काम पर नहीं गया तो मुझे खा जाएगा रमेश ने मुझे रोकने की बहुत कोशिश की मगर मैं अपनी जिद पर अड़ा रहा और किसी तरह रमेश को समझा बुझा कर उसके घर से बाहर निकल आया रात तो सच में काफी हो गई थी क्योंकि रास्ते पर मेरे अलावा दूसरा कोई आदमी नजर नहीं आ रहा था और तो और रमेश का घर भी शहर के एक ऐसे इलाके में था जहां घर आबादे बहुत कम है या यूं कहें तो ना के बराबर है इसलिए मैं भी इधर बहुत कम ही आता हूँ मुझे फिलहाल जरूरत थी तो किसी सवारी की जो मुझे यहां से अपने घर ले जा सके उस रास्ते की हालत देख कर ऐसा लग नहीं रहा था कि मुझे कोई सवारी मिल भी पाएगी क्योंकि अगर लोग ही नहीं होंगे तो फिर कोई ओटो रिक्षा वगेरा क्यों ही चलाएगा मगर मेरी ये सोच तब गलत साबित हो गई जब मुझे अपने से कुछी दूरी पर रास्ते के एक किनारे पर ओटो रिक्षा नजर आई उस रिक्षा को देखते ही मैं तुरंत डौल कर उस रिक्षा के करीब गया रिक्षा के भीतर एक काला सा आदमी पुराने गाने सुन रहा था तभी मैंने उस रिक्षा वाले से कहा भीया त्रिमोड चौक जाओगे आवात सुनते ही रिक्षे वाले ने रेडियो बंद किया फिर मेरी तरफ देखते हुए बोला त्रिमोर्चोक पर वो तो काफी दूर है रिक्षे वाले की ये बात सुनकर ही मैं समझ गया कि अभी ये मुझसे ज्यादा पैसे मांगेगा मुझे भी ज्यादा पैसे देने में हर्ज नहीं था इसलिए मैंने सामने से ही रिक्षा वाले को ज्यादा पैसों का लालच दिया और वो बड़ी ही आसानी से मान भी गया जिसके बाद मैं रिक्षा में बैठा और रिक्षा त्रिमोर चौक की तरफ आगे बढ़ने लगी उस घनी काली रात में रिक्षा की हेड लाइट के अलावा ऐसी कोई चीज नहीं थी जिसकी रोशनी रास्ते पर आए श्ट्रिट लाइट तो दूर की बात है उस रात आस्मान पर चांद भी नहीं होगा था शायद वो अमावस की रात थी या फिर हो सकता है चांद काले बादलों के पीछे छिप गया हो क्योंकि बीच बीच में बादल भी गरज रहे थे लगता है बारिश आने वाली है ये सोचकर मैं थोड़ा परिशान हो रहा था अगर बारिश आने से पहले मैं घर पहुँच गया तो अच्छा रहेगा रिक्षा वाला भी सहद इसलिए रिक्षा को इतनी तेजी से भगा रहा था उसे भी बारिश का ही डर था रात हर पल गहराती जा रही थी रिक्षा अभी आगे बढ़ी ही रही थी कि तभी रिक्षे वाले ने एक जोर का ब्रेक मारा ब्रेक इतना अचानक से लगा कि मुझे जरा भी समलने का मौका ही नहीं मिला मैं एक दम से आगे की तरफ हो गया जिस पर मैंने उस रिक्षा वाले को फटकार लगाते हुए कहा पागल वागल तो नहीं हो गयो तुम ऐसे कोई ब्रेक लगाता है तिमाग ठिकाने पर तो है इस पर रिक्षा वाला बोला सब मेरी कोई गलती नहीं है वो अचानक ऐसे बच्चा लोग आ गया सामने मुझे समझ में नहीं आया रिक्षे वाले की बात सुनकर मुझे काफी हैरानी हुई कि आखिर ये रिक्षा वाला किन बच्चों की बात कर रहा है इस दियावान रास्ते पर बच्चा कहां से आएगा मेरी तो कुछ दिमाग में आही नहीं रहा था जिस पर मैंने उस रिक्षा वाले से कहा तुम पीकर तो गाड़ी नहीं चला रहे न इस रास्ते पर बच्चा कहां से आएगा चुपचा अप रिक्षे चलाओ मेरी बात सुनकर रिक्षा वाला कुछ नहीं बोला कि रिक्षा वाला जूट क्यों बोलेगा जूट बोलने से उसका क्या ही फाइदा होगा ऐसा भी नहीं था कि उससे मेरी कोई दुश्मनी हो जो वो मुझे डराने की कोशिश करेगा अभी मैं ये सब सोची रहा था कि तभी अचानक एक तेज बादल गरजने के आवाज के साथ चोरदार बारिश चालू हो गई जिसका डर था वही हुआ मगर अब किया भी क्या जा सकता है मैं चुप चाप रिक्षा की सीट पर हाथ पर हाथ धरे बैठा रहा रिक्षा तेजी से बारिश को चीरती हुई आगे बढ़ने लगी अभी रिक्षा चली ही रही थी कि तभी अचानक मेरी नजर रिक्षा के एक बगल दोड रहे दो बच्चों पर गई वो दोनों रिक्षा के साथ साथ बहुत ही तेजी से रास्ते पर दोड़े जा रहे थे मुझे काफी हैरानी हुई कि आखिर ये दोनों बच्चे इस रास्ते पर कर क्या रहे हैं और ऐसे बारिश में भींगते हुए रिक्षा के साथ साथ क्यों दोड़ रहे हैं जिस पर मैंने उन दोनों बच्चों को टोकते हुए कहा, क्या हुआ बटा, तुम लोग ऐसे भाग क्यों रहे हो, मेरी आवाद सुनकर वो रिक्षा वाला भी उन बच्चों की तरफ देखने लगा, मगर वो दोनों बच्चे लोग, वो मुझे कोई जवाब ही नहीं दे रहे हैं, तभी वो रिक्षा वाला उन बच्चों की तरफ देखते हुए, जोर से चीखा, जिस पर मैंने उस रिक्षा वाले से पूछा, क्या हुआ, चीख क्यों रहा तुम, इस पर रिक्षा वाला बोला, साब उनके पैर देखिए, रिक्षे वाले की बात सुनकर, मैंने जब उन दोनों बच्चों के पैरों की तरफ देखा, तो मेरी सित्टी बिटी गुल हो गई, क्योंकि उन दोनों बच्चों के पैर अब जमीन से 2 फीट उपर थे, वो दोनों चल नहीं, बलकि उड़ रहे थे, ये देख कर मैं काफी डर गया, मेरा पूरा शरेर जोर जोर से काप अपने लगा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब आकर मेरे साथ हो क्या रहा है तभी उस रिक्षे वाले ने बोला सहब सहब आप डरिये मत मैं कुछ करता हूँ कुछ कुछ नहीं होगा आपको इतना कहते हुए एकदम से उस रिक्षा वाले ने रिक्षा की बच्चों को पीछे छोड़ दिया मगर जैसी ही ओटो रिक्षा ने उन दोनों बच्चों को पीछे छोड़ा कि तभी पीछे से एक आवाज आई आवाज ऐसी थी जैसे किसी ने चीकते हुए पिता जी कहा हो मुझे बड़ा अजीब लगा कि आखिर वो दोनों बच्चे उतना सोचा ही नहीं मुझे बस यही डर था कि कहीं वो बच्चे फिर से ना आ जाएं पर हमारी ओटो रिक्षा उन बच्चों से इतना आगे निकल आई थी कि उनका वापस आपाना ना मुम्किन था चलते चलते अचानक ही रिक्षा वाले ने अपनी रिक्षा रोक दी मैंन आसपास देखा तो ये त्रिमोड चौक नहीं था जिस पर मैंने उस रिक्षा वाले से कहा क्या हुआ यहां क्यों रोक दिया रिक्षा मुझे त्रिमोड चौक जाना है तो इस पर उस रिक्षा वाले ने कहा सहब वो जड़ा हलका होने के लिए रोका है इतना कहकर वो रिक् थोड़ी ही देर में वो रिक्षा वाला जाडियों से बाहर निकला और चलते हुए रिक्षा की तरफ आने लगा मगर तब ही रिक्षा की हेडलाइट की रोशनी में मुझे उस रिक्षा वाले के पैर दिखें उसके पैर भी अब जमीन से दो फीट उपर थें मैं समझ गया कि जरूर दाल में कुछ काला है लिहाजा मैं वहां से भागने के लिए जैसे ही ओटो से नीचे उतरने गया तो पाया कि वही दोनों बच्चे ओटो के दोनों दर्वाजे पर खड़े हैं उन दोनों बच्चों का चेहरा अब पूरी तरह से बदल चुका था उनकी शकल पूरी कुछली हुई नजर आ रही थी ये नजारा मैं जियादा देर तक देख नहीं सका और रिक्षा की सीट पर ही बेहोश हो गया पता नहीं मैं कब तक बेहोश रहा मगर जब मेरी आँख खुली तो मैं एक चाई की दुकान के शेड के नीचे पड़ा हुआ था मगर अजीब ब खेर फिर मैं वहां से अपने घर चला गया बाद में जब मैंने इस बात का जिक्र लोगों से किया तो पता चला कि आज से कुछ महिनों पहले एक आटो वाला अपने दो बेटों को लेकर उसी रास्ते से अपनी आटो से कहीं गुजर रहा था मगर तभी पता नहीं कैसे उनक में तीनों बाप बेटों की मौकाए वारदात पर ही मौत हो गई कहते हैं कि तभी से उनकी आत्माएं भटकती फिरती हैं और अक्सर लोगों का उनसे सामना हो ही जाता है तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्र कर लें तो मैं आपका दोस्तारियन जल्दी मिलूंगा आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ